तारकं नमामि विघ्नेश्वर पादपङ्कजम्। या कुन्देन्दुतुषारहारधवला या शुभ्रवस्त्राविता या वीणावरदण्डमण्डितकराया श्वेतपद्मासना या ब्रह्माच्युतशङ्करः प्रभृतिभिर्देवैः सदा वन्दिता सा मां पातु सरस्वती भगवती निःशेषजाड्यापहा। शुक्लां ब्रह्मविचारसार परमामाद्यं जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीम् अभयदां जाड्यान्धकारापहां हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वन्दे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदां। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणीं विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। सभी लोगों को नमस्कार, सुप्रभातम, सुस्वागतम, नमस्ते संस्कृताय। चलिए <clears throat> तो आज हम सभी लोग जो है संस्कृत के एक और सेट को सॉल्व करेंगे। एक बार सभी लोग कमेंट देख लेते हैं। आयुष्मान भव, दिग्विजय भव, चिरंजीव यशस्वी भव, कीर्तिमान भव, कल्याणमस्तु। सभी लोगों का गुरुजनों, माता पिता, गुरुजनों का आशीर्वाद सभी लोगों पर बनी रहे। सभी लोग हाँ लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। फिर चलते हैं। अब हम लोग आज सॉल्व करेंगे तो एक श्लोक से लेते हैं। गद्यांश पूरी इस स्लाइड के ऊपर जो लगी है, बहुत लंबी चौड़ी गद्यांश लगी है, इसको बाद में समय मिलता है देख लेते हैं, ठीक है। तो गद्यांश बहुत ही लंबा इसमें है, तो उस पर फिर संबंधित क्वेश्चन साथ साथ नहीं लगा है ना, इसलिए इसको अभी हम बाद में देखेंगे। देखो यहाँ पे गद्यांश छूट गया है लगाना, तो उसको सेट करना पड़ता तो समय लगता। हम सोचे सेट हो गया बट सेट नहीं हुआ, छूट गया था। तो चलिए हम चलते हैं, यहाँ से सॉल्व करेंगे जहाँ से आगे यहाँ पे सब लगा है, ठीक है। तो यहाँ से देखते हैं। अधोलिखितं श्लोकं पठित्वा तदाधारित प्रश्नानां प्रश्न संख्या 41 से 45 तक, अर्थात 5 क्वेश्चन यहाँ पर। विकल्पात्मकोत्तरेषु समुचितम उत्तरम चित्वा लिखत। अब हम पहले श्लोक पढ़ेंगे। श्लोक का वाचन जरूरी है क्योंकि श्लोक जब तक पढ़ोगे करोगे नहीं कुछ नहीं होने वाला है। श्लोक जरूर पढ़ो, ठीक। कैसे? यः प्रीणयेत सुचरित हि पितरं सपुत्रो यद्भर्तुरवहितमिच्छति तत् कलत्रं तन्मित्रमापदि सुखे च समक्रियं यत् एतत्त्रयं जगति पुण्यकृतो लभन्ते, एतत्त्रयं जगति पुण्यकृतो लभन्ते। यह प्रीणयेत सुचरित ही पितरम स पुत्रो। हाँ, अब एक एक का लाइन का हम चलो समझाते हुए चल रहे हैं कि जो अपने सदाचरणों से, यह प्रीणयेत, प्रीण तब जिसको वह प्रीणमान में क्या होता है, जिसको पसंद हो, तो प्रीणयेत माने जो पसंद करे, मतलब जो खुश करे, ऐसा जो अपने सदाचरणों से पिता को संतुष्ट कर देता है। यह प्रीणयेत सुचरित ही, जो संतुष्ट करता है, सुचरित ही अच्छे चरित्र से, किसको, पितरम, पितरों को, पिता को, सपुत्रो वह पुत्र है। जो अपने सदाचरणों से पिता को संतुष्ट कर देता है वही सतपुत्र है, वही पुत्र है। सपुत्र मतलब सतपुत्र है, वही सही सच्चा, यह कहा जाए तो अच्छा पुत्र है। यद भतुर्देव हितमिच्छति तत् कलत्रम, जो सदा, जो सदा हित चाहती हैं, हित में, हितम इच्छति, हित की इच्छा करती हूँ, हित की इच्छा करती हूँ अर्थात हित चाहती हूँ, वस्तुतः वही क्या है, तत्मन वही कलत्रम मतलब पत्नी है। सही पत्नी कौन है? जो सदा पति का हित चाहती है, जो सदा पति का हित चाहती है वही वास्तव में पत्नी है। और तो सब नारायण समझ ही रहे हो क्या हो सकते हैं। फिर क्या है आगे, क्या है? तन्मित्रमा, तन्मित्रमा, तन्मित्रम अपदि, मतलब तन्मित्रमापदि सुखे च समक्रियं यः अदेत्रयं जगति पुण्यकृतो लभन्ते, देतत्रयं जगति पुण्यकृतो लभन्ते। जो विपत्ति और सुख में तन्मित्रम, तन्मित्रम अपदि, अब मतलब क्या होता है, आफत विपत जब आता है ना, विपत, सुखे च और सुख में, समक्रियम यम, समक्रियम मतलब समान व्यवहार करना, समान क्रिया करना, वह जो विपत्ति और सुख में समान व्यवहार करता है वही क्या है, वही सच्चा मित्र है। तन मित्र वही क्या है, मित्र है, वही सच्चा मित्र है। देत त्रयं जगति पुण्यकृतो लभन्ते, इस संसार में पुण्यशील लोग ही देत त्रयम, वे, वे ऐसे बहुत कम होंगे। पुण्य कृत लभन्ते, पुण्य के पुण्य प्राप्त किए हुए ऐसे ही लोग कम से कम, मतलब जो भी लोग होंगे बहुत ही पुण्य बनाए होंगे, जो इन तीनों का इस जगत में इन तीनों का आ, उनका साथ मिलता है। अर्थात इसको इस तरीके से कहें कि इस संसार में पुण्यशील लोग ही इन तीनों को प्राप्त करते हैं। जो पुण्य किए रहते हैं, बहुत पुण्य किए रहते हैं, वही इन तीनों को प्राप्त करते हैं। अदरवाइज आपको पता ही है घोर नरक मिलता है क्या कि कुग्राम वासो कुलहीन सेवा कुभोजनम क्रोधमुखी च भार्या। ठीक, तो कुल मिला जुला करके अगर आप देखोगे तो अब कुग्राम वासो ऐसे गांव में विश्राम करना पड़े जहां पर आपका मन न करता हो, कुलहीन सेवा ऐसे व्यक्ति की सेवा करनी पड़े जिसके जिसके लिए आपका एकदम अंतरात्मा नहीं कहता है कि उसका हम पैर दबाएं या इसको हम खाना दें पानी दें, उसको करनी पड़े मजबूरी में। कुग्राम वासो कुलहीन सेवा कुभोजनम क्रोधमुखी च भार्या, ऐसा खाना खाना पड़े जिसको आपका मन नहीं करता है कि पता चला दाल खाओ लेकिन बिना नमक का डालो, बिना इसका खाओ उसका खाओ, आपका खाने का मन कर रहा है मिठाई, मिठाई खाने पर रोक लगा दिया है डॉक्टर ने, तो ये भी एक तरीके का नरक है। और क्रोध मुखी च भार्या, एक ऐसी पत्नी जो घर पे जाते ही तुरंत लड़ जाए, इसका मतलब हमेशा लड़ने के लिए तैयार रहे, तो ये भी क्या टाइप का नरक ही है। ठीक, तो ये कुल छह नरक बताए गए हैं और छह नरक जिस जो छह दुख हैं वो छह दुख जिसके पास रहो घोर नरक में है, और जो छह सुख जिसके पास हो स्वर्ग में है। उसी में से इन तीन चीजों को यहाँ पर अलग तरीके से कहा गया है कि यह प्रीणयेत सुचरित ही पितरम स पुत्रो यद भर्तुरवमिहितमिच्छन्ति तत्कलत्रं तन्मित्रमापदि सुखे च समक्रियं यत् एतत्त्रयं जगति पुण्यकृतो लभन्ते। एक ऐसा पुत्र जो अपने पिता को क्या करे, अपने अच्छे चरित्र से उसको संतुष्ट करे, वही सच्चा पुत्र है। एक अच्छी स्त्री या वह सत्य जो स्त्री होती है वही होती है जो अपने पति की हित की इच्छा सदैव करती रहे। अच्छा मित्र वही है जो आपत्ति या विपत्ति और सुख दोनों में आपके साथ में रहे, वही सच्चा मित्र है। और यह तीनों चीज इस संसार में जो बहुत पुण्य किए होते हैं उन्हीं को प्राप्त होते हैं, उन्हीं को प्राप्त होते रहते होते हैं यह चीज। तो अब हम लोग चलेंगे क्वेश्चन की तरफ। ठीक, अब हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चन को देखेंगे। तो क्वेश्चन क्या है, कह पुत्र, पुत्र कौन है। अब आप सोचो कि इसके अनुसार पुत्र कौन हो सकता है। हम्म, यह धनम आनत, जो धन को लाता है, या सुचरित ही पितरम प्रीणयेत, यह सदा क्रीडति, यह अरण्येषु अटति। अब इस प्रश्न के उत्तर को आप लोग दे सकते हैं, जो भी इस श्लोक को हमारे साथ में पढ़ा है उसको अब कोई दिक्कत हमारे समझ से तो नहीं होना चाहिए, वो तुरंत झट झट बना लेगा अपने आप में ही, सब कुछ वो कर सकता है। तो चलिए बिना देर किए इस प्रश्न का उत्तर आप जरूर करें।
प्रश्न संख्या इकतालीस, उत्तर आप लोग क्या कर रहे हो? बी आया कि नहीं आया? बी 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 बी, बहुत सही। आयुष्मान भव, दिग्विजयी भव, चिरंजीवी यशस्वी भव, कीर्तिमान भव। आप सभी लोग जो है पढ़ें और वीडियोस को शेयर भी करें, ऐसा जरूर करें आप सभी लोग, ठीक है, जरूर करते रहें। चलिए तो अब हम लोग चलेंगे दूसरे क्वेश्चन की ओर। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा करेक्ट? बी। यह सुचरित ही पितरम प्रीणयेत, जो अपने अच्छे चरित्र से पिता को क्या करता हो, संतुष्ट करता हो, वो क्या हो जाता है, वो अच्छा पुत्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सा पत्नी या पत्नी वह है जो भर्तुम धनम इच्छति, भर्तुम हितम इच्छति, भर्तुः हितम इच्छति, सुत प्रसूते प्रियम वदति। ओह क्या बात है। हालांकि श्लोक के अनुसार प्रिय बोलने वाली तो यहाँ पे नहीं दिया गया है। यहाँ पे भी राइट आंसर जो आएगा प्रश्न संख्या बयालीस में, वह क्या आने वाला है? एक ही ऑप्शन आने वाला है, जल्दी बताओ क्या आने वाला है। भर्तु हितम इच्छन्ति, यहाँ साफ साफ क्या है, यद भर्तुरव हितमिच्छन्ति तत्कलत्रम। तो आप ध्यान देना यहाँ पे सही पत्नी वही है जो अपने पति का हित कल्याण चाहे, ठीक। नेक्स्ट वाला है किम नाम मित्रम, मित्र कौन है, कैसा मित्र होना चाहिए? यत एकस्मात् गुरोः विद्याम अधीते, जो एक साथ में गुरु के, के यहाँ जो है विद्या पढ़े थे, विद्यार्जन किए थे। यह समीप गृहे वसति, जो घर के पास बसते हैं। यत सहाय्यम करोति, जो सहायता करते हैं। सुख दुखयो समक्रियम, या जो सुख और दुख में समान भाव से रहते हैं, वह कौन सा करेक्ट होगा? सभी लोग उत्तर जरूर दें। उत्तर देते रहने से एक अच्छी प्रैक्टिस हो जाती है। बात मानो नहीं मानोगे तो हाथ में जानते हो क्या हो जाएगा ना, ऐसा हाथ ही क्या जो उत्तर न दे, ऐसा मुंह ही क्या जो क्वेश्चन का उत्तर न दे। बताओ, लोग कहते हैं ना कि वह मुंह नहीं जिससे भजन न किया जाए, वह हाथ नहीं जिससे भगवान के आरती या भगवान के पूजन में ताली न बजाया जाए, जिससे दान कर्म न किए जाए। हा? तो कम से कम उत्तर तो दो। आप लोग अध्या, अध्यापक बनोगे, अध्यापक कैसे बनोगे? आपके क्लास में जब बच्चे गूंगे बैठ जाएं, ऐसे ही कुछ ना बोले घुरमुसों की तरह, कैसा महसूस करेंगे? जो अभी नहीं बोल रहे हैं ना, उनको क्लास में जब वो पढ़ाने जाएंगे कभी ऐसे ही बच्चे मिलेंगे। तो अगर तभी लोग कहेंगे हाँ चलो हमारे लिए ऐसे ही बच्चे सही हैं, इसका मतलब केवल उनको बस पैसा चाहिए, पढ़ाना नहीं है उनको। एक अच्छा अध्यापक बनिए, अच्छा अध्यापक बनिए। किम नाम मित्रम, तो लिखा है तन मित्रमापदि सुखे च समक्रियम यत, मिलाएंगे तुरंत मिल जाता है। तो सुख दुख यो समक्रियम, जो सुख और दुख में समान भाव से रहते हैं, समान क्रिया करते हैं, वह मित्र हैं। प्रश्न संख्या चौवालीस में चले आइए, प्रश्न संख्या चौवालीस को देखते हैं। इदम पद्यम कस्मिन वृत्ते निबद्धम, यह किस वृत्त में निबद्ध है? प्रश्न संख्या चौवालीस, गिन लो, काउंट कर लो, अपने आप समझ में आ जाएगा कि यह किस में है। ठीक, आर्या तो है नहीं, क्योंकि यह यहाँ पे हम बताते हैं कि आर्या में बहुत कम आपको दिए जाते हैं, आर्या में नहीं है, इसके अलावा होता है, क्योंकि आर्या में देखो मात्रा गिनना होता है और ऐसे आपको वर्ण गिनना पड़ेगा। तो चलो वर्ण गिन लेते हैं।
अनुष्टुप में आठ होते हैं, इंद्रवज्जा में ग्यारह होते हैं ना। उसके बाद चलो देख लेता हूँ वसंत तिलका में कितने होंगे। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह। अब बताओ, अभी मैं जो कल बात किया था उसी में मैं चर्चा किया था कि इसमें कितने होंगे। कल जो मैं अभी बात किया था उसमें मैं पूरा का पूरा डिटेल आप लोगों को रखा था, सामने बताया भी था कि इसमें कितने होते हैं। आर्या जो होता था, आर्या में जो सत्तावन मात्र, ये मातृक छंद है आर्या वाला, आर्या मातृक छंद में है। और अनुष्टुप जो आठ वर्ण है, ये सब वार्णिक छंद हैं और इसमें आठ वर्ण होते हैं। इंद्रवज्जा, उपेंद्रवज्जा और उपजाति, इन तीनों में कितने कितने होते हैं? ग्यारह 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 होते हैं। और मैं इन तीनों के बारे में आपको बताया था कि लघु, गुरु, लघु, इन सब के अनुसार आप समझ पाओगे। जैसे पहला अगर आपका मान लेते हैं कि पहला गुरु हो जाता है, पहला अगर दीर्घ हो जाता है तो वह इंद्रवज्जा होता है। इंद्रवज्जा गुरु वाला ले लो, पहला वर्ण गुरु हो जाता है। उपेंद्र वज्जा में मैं बात किया था कि पहला वर्ण क्या हो जाए आपका, लघु हो जाए, क्या हो जाए, लघु हो जाए। और जब उपजाति के लिए हम बात करते हैं तो उपजाति में दोनों मिक्स कर करके आते हैं। वंशस्थ में हम बताए थे कि बारह होते हैं, भुजंग प्रयात में भी बारह होते हैं, दूध विलंबित में भी बारह ही होते हैं, ठीक। तो बारह बारह हो गए। अब रही वसंत तिलका, वो हालांकि उनका मैं पहले बताया था आ, कि कैसे होते हैं, लघु गुरु लघु, फिर क्या था लघु गुरु गुरु, उसके बाद था तीनों लघु, तो वो उसका क्रम था पहले वर्ण का, प्रथम तीन वर्ण के बारे में बताया गया था। इसके बाद में हम बात किए थे चौदह वाला, चौदह वाले क्या हो गए थे आपके वसंत तिलका, चौदह केवल एक ही है वसंत तिलका में है और पंद्रह मालिनी में है। मंदाक्रांता और एक शिखरणी सत्रह सत्रह है, मंदाक्रांता और शिखरणी में सत्रह सत्रह है। मंदाक्रांता में पहला गुरु होता है और शिखरणी में पहला लघु हो जाता है। उसके बाद आता है शार्दुल विक्रीडितम, शार्दुल विक्रीडितम में आपका सत्रह वर्ण मिल जाता है, कितना मिलते हैं शार्दुल विक्रीडितम में? उन्नीस मिलते हैं, एक अकेले मिलेगा उन्नीस मिलेगा। और लास्ट में जो मिलता है जिसमें इक्कीस वर्ण मिलते हैं प्रथम स्त्रगधरा होता है, स्त्रगधरा, तो उसको आपको लेना ही नहीं है अभी। तो चौदह वाले अगर आप देखा जाए तो चौदह वाले कौन मिल जाएंगे, चौदह वाले मिलेंगे वसंत तिलका। अगर ऐसे भी आप कहोगे कि इस ऑप्शन के अनुसार क्या हो जाएंगे, तो मैं अभी बताया अनुष्टुप आठ होते हैं, इंद्रवज्जा ग्यारह होते हैं, ना आठ हुआ ना ग्यारह, तो जो बचेगा वसंत तिलका बच गया। यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, चौदह है यहाँ पे मिल गया। नीचे वाले में देखो आधा वर्ण नहीं गिना जाता है, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, कितना हो जाएंगे चौदह। इस तरीके से आप काउंट करोगे तो सभी में चौदह चौदह वर्ण मिलते हैं। कितने मिलते हैं, चौदह चौदह वर्ण मिलते हैं। और यही क्या हो जाते हैं, वसंत तिलका का लक्षण है, ठीक। और डिटेल पढ़ने के लिए हम जब पढ़ाएंगे आप लोगों को वह क्या बोलते हैं छंद, तो और बताएंगे। फिलहाल जो जो आता जाता है उसको बताते चलते हैं।
नेक्स्ट है अत्र नित्य संबंधी शब्दौ कौ, नित्य संबंधी शब्द कौन है यहाँ पे? अत्र नित्य संबंधी शब्दौ कौ, यत तत् या मित्रम कुलत्रम या जगत पुण्यकृत या आपत सुखम। तो यहाँ पे आपको बताना है कि इसमें जो नित्य संबंधी जो शब्द हैं वह कौन कौन से, किसको आप यहाँ पर ले रहे हैं। तो हमारे हिसाब से तो यहाँ देखो तत्, यहाँ यत, यत तत् साथ ज्यादा सही है, यत तत्। मित्रम कलत्रम ये नहीं लेंगे, मित्रम कलत्रम, मित्र इस वाले में आ रहे हैं मित्रम कलत्रम, और दोनों का अर्थ भी अलग अलग है। एक मित्र हो जाते हैं, कलत्र यहाँ पत्नी हो जाती है, यहाँ पे हो जाएगा यहाँ वहाँ, यहाँ तहाँ, इस तरीके से संबंधी इसके अर्थ भी मिल रहे हैं और सही है। अब जगत पुण्यकृत ऐसा नहीं, आपत आपत सुखम ये उसका मिल भी नहीं रहा। यत एक एक मित्रम कलत्रम जैसा लग रहा था कि या तो इसमें से होगा या तो इसमें से होगा, तो यत तत् ज्यादा सही आप लेंगे, यह आप लोगे यत तत् यह जो ऐसा जैसा ऐसा करने के लिए, जैसे यहाँ वहाँ इस तरीके से, यह वह ना, इस तरीके का अर्थ देने के लिए। सर्वाधिकम समीचीनम विकल्पम चित्वा निम्नलिखित प्रश्नानाम उत्तरम दीयताम। सर्वाधिक समीचीन विकल्प को चुनकर के निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ठीक, आगे देखते हैं पठन। अच्छा एक चीज मैं आपको और बताता चलूं कि आ, केवल पैसेज में गद्य, गद्य और श्लोक मतलब काव्य या पद्य ना, ये श्लोक जो होता है जहां तक अभी तक आया है इसमें लैंग्वेज वन में देते हैं, लैंग्वेज वन में श्लोक देते हैं, लैंग्वेज वन में एक श्लोक रहता है और एक गद्य रहता है, ऐसा ऐसा आप देखोगे। जबकि जो लैंग्वेज टू में लिए रहते हैं दो गद्य आते हैं, यहाँ भी गद्य होता है ये भी गद्य ही होता है। तो अपेक्षाकृत लैंग्वेज वन से ज्यादा सरल लैंग्वेज टू होता है। फिर भी आप कहें गुरुजी आप श्लोक क्यों पढ़ा दिए, इसलिए पढ़ा दिए बेटा, कहीं घूम फिर के अगर चला आए तो फिर आप वहां पे कोर्ट में तो जाओगे नहीं, उसी जगह आप पढ़े रहोगे तो आप अपना उत्तर कर लोगे। और आगे मैं अभी गद्यांश के ऊपर बहुत सारा क्वेश्चन सॉल्व करूंगा, बहुत सारा गद्यांश पढ़ाऊंगा। पठन कौशलम छात्र ही तदा गृह्णते गृह्यते यदा, पठन कौशल छात्र तभी ग्रहण करते हैं जब उच्च ही पठते, जब ऊंचा पाठ पढ़ाया जाए, माने उच्च स्वर में पढ़ाया जाए, या प्रकर्षेण कठिना परीक्षा क्रियते, या अर्थ ग्रहण पुरस्सरम पठ्यते, सवेग पठनम क्रियते। अब बताओ बच्चा कब ग्रहण करेगा, कब ग्रहण सॉरी कब पठन कौशल छात्र कब ग्रहण करेगा? जब उसको अर्थ समझ में आए, अर्थात अर्थ पे अगर आप जोर दे रहे हैं, अर्थ समझाने की कोशिश कर रहे हैं, वो निश्चित तरीके से अच्छे से समझेगा। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की ओर हम लोग चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे।
इस क्वेश्चन में देखो, व्याकरण बोधनस्य श्रेष्ठम विधानम, व्याकरण बोध का श्रेष्ठ विधान है, व्याकरण बोध के लिए श्रेष्ठ तरीका कौन सा है? सूत्राणाम कंठस्थीकरणाय छात्राणा छात्राणाम प्रेरणम। अब देखो यहाँ पर जो है कंठस्थीकरण भी लिखा है और आगे प्रेरण भी लिखा है, माने वही बात जो हम कहते हुए आए हैं कि बच्चों को चोरी करने के लिए प्रेरित करें या चोरी करने के लिए अवसर दें। अगर इस तरीके का कीवर्ड आए बेटा तो सावधान हो जाया करो, उसको आप उस कीवर्ड पे मत जाया करो कि यहाँ प्रेरणा है, हाँ? ऐसा मत सोचा करो। फिर क्या है, जो सही तरकीब है उसको देखो क्या है आगे, उदाहरण द्वारा व्याकरण नियमानां व्यक्तिकरणम करें, उदाहरण के द्वारा नियमों को, व्याकरण के नियमों को अभिव्यक्त करें, उसको व्यक्त करें, उसको समझाएं व्याकरण के मतलब उदाहरण के द्वारा। ठीक, उदाहरण के द्वारा व्याकरण के नियम अर्थात उदाहरण से नियम की ओर चल रहा है, अर्थात कौन सा जगह, आगम विधि, आगमन विधि ना। शब्द रूप सारणीनाम मुख्यतः उपयोगेन रचनानाम अभ्यासः करें, शब्द रूप सारणियों को मुख्य रूप से उपयोग करने के लिए रचना नहीं, इतना अभी उससे अच्छा भी वाला है अभी। दत्त नियमानुसारेण अभ्यास, दिए गए नियम के अनुसार अभ्यास, ये भी छोड़ो, बी ज्यादा सही है। आगमन विधि जो है सभी बच्चों के लिए, प्राथमिक बच्चों को सीखने के लिए बहुत ही अच्छी विधि है। कौन विधि? आगमन विधि। इसमें क्या कहता है, उदाहरण बताओ, नियम की ओर चलो, तो यह वाला काम ज्यादा सही हो जाएगा। ठीक है, यह काम क्या हो जाएगा, ज्यादा सही हो जाएगा। और राइट आंसर क्या बन जाएगा आपका, यहाँ से क्या बन जाएगा, बी। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है, थोड़ा ध्यान से समझना। क्वेश्चन क्या है, छात्र केंद्रित शिक्षा कक्षायाः स्वरूपम किम। छात्र केंद्रित शिक्षा कक्षा का स्वरूप क्या है? कठोर अनुशासनम, स्थिरोपवेशेन व्यवस्था, क्रियाकलाप वैविध्यम, सिद्धिमापनाय नियत परीक्षा। करें कठोर अनुशासन हो या बच्चे को स्कूल में ही मतलब जहाँ पे है उसी जगह रुकने की व्यवस्था हो, स्थिर उपवेशन माने वहीं पे निवास करने की व्यवस्था, या क्रियाकलाप वैविध्यम विविध प्रकार के क्रियाकलाप कराए जाते हैं, या सिद्धि मापन के लिए समय समय पर नियत जो है परीक्षा। इन सभी में बताओ क्या सही लगेगा, क्या सही लगेगा। आप लोग उत्तर अब आराम से कर सकते हो, जल्दी लोग देखते चलो, तुरंत उत्तर बताते चलो। ओके सर, ओके सर नहीं, जल्दी उत्तर बताते चलो तुरंत, ठीक है, क्योंकि अब देखो क्वेश्चन आप लोगों के बनने लगे हैं, अब आपकी रुचि बढ़ेगी। हम्म, अब जो लाइक ना क्यों लाइक तो कर ही दें कि क्रियाकलाप, विविध प्रकार के क्रियाकलाप कराने जरूरी हैं, उससे बच्चे जिज्ञासु रहते हैं, रुचि उनकी बढ़ी रहती है विषय वस्तु को समझने के प्रति। आगे देखो नेक्स्ट में, विशिष्ट छात्राणाम बोधनाय, विशिष्ट छात्रों के बोधन के लिए क्या जरूरी है?
ते विशेष शालासु अध्यापनीयाः, उनको विशेष शालाओं में पढ़ाना चाहिए, माने अलग कक्षाओं में। तेभ्य विशिष्ट पाठ्यचर्या कल्पनीयाः, उनके लिए विशिष्ट पाठ्यचर्या को कल्पना करना चाहिए, मतलब तैयार करना चाहिए, मतलब सोचना चाहिए। पृथक तेषां परीक्षा भवेत्, उनके लिए परीक्षा अलग होनी चाहिए। मुख्य धारा में वो प्रवेश अन्य छात्रस्य बोधनम कर्तव्यम, मुख्य धारा में ही प्रवेश करा करके अन्य छात्रों के साथ ही पढ़ाना चाहिए। प्रश्न संख्या उनचास, अब किसको कहोगे? अगर आप अलग करते हो, अगर आप अलग करते हो तो क्या, अच्छा उनके लिए विशिष्ट करें, कुछ अलग नहीं, पृथक करें, अलग तो करना ही नहीं है, मिला के पढ़ाना, समावेशी शिक्षा होनी चाहिए। है यहाँ पे लिखा गया था कि ते विशेष शालासु अध्यापन, यहाँ अलग कक्षाओं में उनको विशेष कक्षा में पढ़ाना चाहिए, नहीं, आप मिला के पढ़ाओ। तो मुख्य धारा में ही प्रवेश दे करके अन्य छात्रों के साथ पढ़ाना चाहिए, ऐसा बोधनम कर्तव्यम, बोधन कार्य करना चाहिए, बोधन कर्तव्य करना चाहिए, अर्थात पढ़ाना चाहिए ना, एक ही कक्षा में, समान कक्षा में। पठन कौशलम अनेन प्रभावितम भवति, पठन कौशल नीचे से जो दिया गया इससे प्रभावित होते हैं। क्या? पाठक से उद्देश्य आसक्ति च, पाठक के उद्देश्य और आसक्ति एवं पाठक से काठिन्य स्तर, एवं पाठ के कठिनाई के स्तर से प्रभावित होता है। या पाठ्य पुस्तकानां मूल्यम तथा स्वरूपम, पाठ्य पुस्तकों के मूल्य तथा स्वरूप से छात्र सामाजिक आर्थिकी च परिस्थिति ही, छात्र की सामाजिक और आर्थिक परिस्थिति से छात्र से संज्ञान स्तर, छात्र के संज्ञान स्तर से। तो प्रश्न संख्या पचास, उत्तर क्या बनेगा? क्या बनेगा उत्तर? थोड़ा ध्यान देना, बस एक सेकंड आप लोग थोड़ा सा समय दीजिएगा, मैं जस्ट अभी आया तुरंत, ठीक है, तुरंत आया बस।
जय राम जय जय राम, बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। तो चलिए इस प्रश्न के उत्तर की ओर हम लोग चलेंगे। इस प्रश्न के उत्तर समझते हैं। ये वाला थोड़ा इस साइड रहे तो ज़्यादा सही रहे। तो नारायण श्री हरि। हाँ, संस्कृत क्लास पढ़ने वाले बच्चों की संख्या कम है ना, इसलिए। प्रश्न संख्या पचास है कि पठन कौशल अनेन प्रभावितम भवति, पठन कौशल किससे प्रभावित होगी? अब बताओ किस किससे प्रभावित होगी, आपके अनुसार क्या होना चाहिए? पाठक के उद्देश्य और आसक्ति, जो बच्चा पढ़ रहा है उसकी आसक्ति इस पे, या फिर छात्र से सामाजिक आर्थिकी च परिस्थिति, ये दो तो कट हो जाएंगे। पठन कौशल प्रभावित होती है तो एक उद्देश्य और उसमें आसक्ति जो है ना, बच्चा का कितना लगाव है उसमें, टीचर का भी बच्चे का भी कितना लगाव है, और उसकी कठिनाई स्तर का। हालांकि छात्र के सामाजिक सामाजिक से या, या कह सकते हैं उसके वातावरण से प्रभावित जरूर होती है, लेकिन अब आर्थिक स्थिति से प्रभावित अगर यहाँ पे बात किया जा रहा है, इसलिए यहाँ पे इसको छोड़ना पड़ रहा है और कोई कारण नहीं है, तो ए पे चलेंगे, ठीक। अदरवाइज सी वाला किसी से कमजोर नहीं था, सी वाला किसी कमजोर नहीं था, ध्यान देना। यहाँ पर क्या करोगे, जो पाठकस्य जो पाठ है उसके उद्देश्य क्या है, उसमें आसक्ति मतलब बच्चे की उसमें रुचि कितनी है, है कि नहीं है, और पाठ के कठिनाई स्तर, इन सबसे वो पठन कौशल प्रभावित होती है। अगर वह सब कुछ सही है तो बच्चा बच्चे का मन लगेगा, बच्चा अच्छे से पढ़ेगा, कठिनाई स्तर बहुत ज्यादा नहीं है, बच्चे के लेवल का है, तब वो अच्छे से पढ़ पाएगा। अगर ज्यादा कठिनाई स्तर के कर दोगे तो नहीं पढ़ पाएगा, अर्थात पठन कौशल प्रभावित तो होगी कठिनाई के स्तर से, इससे प्रभावित अवश्य होगी, ठीक है। आगे देखते हैं, वाक कौशलम इति अस्य सहायेन सम्यग वर्धते। करें वाक कौशल इससे अस्य सहायन, इसकी किसकी सहायता से सम्यक रूप से बढ़ती है वाक कौशल। अब वाक कौशल हम कई बार बताए हैं कि बनाते बनाते कला और गाते गाते गला, दोनों सही हो जाता है। स्थान आपत्ति सारणी लिखित संभाषण अभ्यास अभिनयो गोष्ठी चिंतना च समृद्ध वाचन सामग्री। अब इक्यावन में आप क्या करोगे, ठीक, जिसमें बच्चे को बोलने का अधिक से अधिक अवसर मिलेगा उससे वह बोलने की शक्ति बढ़ेगी। ध्यान देना, अवसर अधिक मिले जिसमें वो बच्चा बोलता हो, एक्टिव रहे बच्चा जिसमें, वही आपका मान्य होगा। तो क्या हो जाएगा, अभिनय। अभिनय देखो बाद में आता है ना, कल वाले एक ऑप्शन में था अभिनय जिसको ले कट करके हम वाचन पे गए थे, क्योंकि वाचन वहां पर अलग से ऑप्शन था। यहाँ पे गोष्ठी गोष्ठी चिंतन जो है, गोष्ठी चर्चा जो है, यह दिया गया है। तो गोष्ठी करने में बच्चा क्या करेगा, जब चार लोगों के बीच में बैठेगा तो मुंह बंद करके तो बैठेगा नहीं, और इसी तरीके से अपनी बातों को रखेगा, ये बोलेगा वो भी बोलेगा, सोचेगा समझेगा।
समृद्ध वाचन सामग्री मतलब केवल हम बहुत सारा सुविधा ही ले लें, मतलब वही एक आंख नौ कजरौटा, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए कि बच्चे का जो बोलने के लिए उनको अवसर मिले, बच्चा गोष्ठी करे, चिंतन करे, यह वाला सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे देखते हैं नेक्स्ट वाले में, श्रवण कौशल अभिवर्धने अत्यंत परिणामकारिणी कर्तव्यानि। श्रवण कौशल के अभिवर्धन में अत्यंत परिणामकारी जो कर्तव्य हैं वह होने चाहिए। क्या? श्रवण कौशल को बढ़ाना है, सुनने वाली कौशल को बढ़ाना है। सुन रहा है बच्चा, सुन के समझ रहा है, ये तो बात सही है, उसको अभिवर्धन मतलब और मजबूत करना और उसको बढ़ाना है, उसको चलना है, ठीक है, उसके अनुसार से। मैं बताया था कि संस्कृत में थोड़े से ध्यान से, अदरवाइज छोटे छोटे बातों से वो कट जाता है ऑप्शन, क्योंकि उस हिंदी में रहता है तो बिल्कुल आप समझ जाते हैं, उसके शब्दों का मतलब समझ जाते हैं। संस्कृत में तो थोड़ी सी आपको समझने में कठिनाई होती है, जिसकी वजह से सोच थोड़ा भी ढीला हुआ कि नारायण नारायण हुआ, ठीक। अब इसमें बताओ क्या होगा। श्रवणात् पूर्वं छात्राः स्वयं पठेयुः, श्रवण के पहले छात्र स्वयं पढ़ें। अब इसको बढ़ाने के लिए कह रहे हैं, श्रवण कौशल को बढ़ाना है, उसको अभिवर्धित मजबूत करना है। अत्यंत परिणामकारी जो कर्तव्य है क्या होना चाहिए। किमर्थम श्रुवन्ति ते छात्राः पूर्वमेव जाने, किसके अर्थ में सुनना चाहिए या सुनना है, छात्र पहले से ही जानता है, ध्यान नहीं देगा सुनने में। सविस्तरम विवरणम श्रवणात् पूर्वम भवेत, विस्तार पूर्वक श्रवण के पहले होना चाहिए, पहले ही विवरण दे देना चाहिए। अब ये भी बहुत बढ़िया नहीं है। श्रवणाय, श्रवण के लिए परिचितानाम पाठ्यानाम उपयोग, हाँ ये सही है कि श्रवण के लिए परिचित पाठ्य का उपयोग करें, ताकि जैसे मान लीजिए कभी कभी कुछ अगर आप परिचित, कभी कभी सोचो कि जब गाने गाए जाते हैं, लाउड स्पीकर वगैरह सुनाई देता है, बहुत सारे बाजा बज रहे होते हैं, तो जिस चीज को जो गाना आपको पता है जो, तो वो आप थोड़े में ही आप क्या करोगे, उसको जानते रहोगे कि हाँ यही गा रहा है, और जब नहीं पता तो नहीं कर पाओगे, वो बजता रहेगा तभी नहीं कर पाओगे। वहीं करें परिचित पाठ्यों का उपयोग करें, ठीक। अपरिचित पाठ का उपयोग करेंगे तो बहुत सारी चीज को सुन नहीं, समझ नहीं पाएगा सुन के। और अधिकृत श्रवण क्या है, अधिकृत श्रवण वही है जब सुन कर करके भाव ग्रहण हो तभी अधिकृत श्रवण है, अदरवाइज अधिकृत श्रवण नहीं होगा। तो क्या हो जाएगा, डी आपका करेक्ट हो जाएगा कि श्रवण के लिए परिचित शब्दों और पाठों का उपयोग करना चाहिए। प्रश्न संख्या तिरपन पे आ जाओ, इसमें देखते हैं, युव छात्राः भाषाम अर्जयन्ति अनेन विधानेन न, युव छात्राः भाषाम अर्जयन्ति, भाषा का अर्जन करते हैं, इसके लिए अन्य जो अन्य विधान है यहाँ पे बताओ क्या है भाषा अर्जन के लिए। वास्तविक या वास्तव जीवन संदर्भेषु तस्याम भाषायां व्यवहरन्ति, पाठ्यपुस्तक पठनम तथा उत्तर लेखनम कुर्वन्ति, व्याकरण परीक्षासु उत्तम अंकन अर्जनम प्रश्नोत्तर कंठस्थीकरणम, प्रश्न संख्या तिरपन, इसका आंसर क्या बनेगा? बिल्कुल करेक्ट है, कीवर्ड भी है, क्योंकि और सारे ऑप्शन तो सीधे मैच भी नहीं कर रहे हैं, तो कीवर्ड से आपका काम यहाँ पे बन जाएगा। चलो कीवर्ड लगाओ, उत्तर सटक से सट से वो आंसर करो, उत्तर बनाओ अपना, कीवर्ड लगाओगे। वास्तविक जीवन संदर्भों में उस भाषा का व्यवहार करे, जब उस भाषा को बोलेगा समझेगा तो क्या हो जाएगा? वास्तविक, वास्तव जो है वास्तविक जीवन संदर्भेषु, वास्तविक जीवन संदर्भों में उस भाषा से व्यवहार करे अर्थात बातचीत करे। पाठ्य पुस्तक पठनम तथा उत्तर लेखनम कुर्वन्ति, ये थोड़ा ऊपर हो गया। व्याकरण परीक्षा सूत्र, ये सब सब नहीं, ए वाला ऑप्शन आप करेक्ट करो, यही यहाँ पे करेक्ट है। चलो चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में। संग यहाँ स कल कलम, सकल कलम, ध्यान देना अब ये, ये अलग है। सकल कलम, सकल कलम इति पदद्वये अस्त्यम अलंकार है। आप लोग ऐसा अलंकार देखे होंगे जब दोनों ऐसे मिला मिला कर करके अलग अलग कर करके दिया गया था। तो प्रश्न संख्या चौवन में उत्तर आप लोग क्या करना चाहोगे, प्रश्न संख्या चौवन का आंसर क्या करोगे? मैं एक जगह बताया था यमक अलंकार के बारे में ना, हालांकि एक जगह श्लेष अलंकार था, सभंग श्लेष अलंकार, वो दूसरा था। कल कलम, कल कलम माने कल कलम स के साथ में, और सकल माने संपूर्ण कलम, संपूर्ण कलम, ठीक है। कलकल के साथ में यहाँ पे दे रहे हैं, यहाँ संपूर्ण कलम, दोनों बात अलग अलग है, एक ही जैसा आया है यमक अलंकार लगाना। हम बताए थे कि अलंकार पढ़ने के लिए आप हमारे साथ जुड़ेंगे तो संस्कृत में बहुत सारे अलंकार, करीब 120, कहीं कहीं तो 60, कहीं कहीं 80 अलंकार के बारे में चर्चा किया गया है। तो कुछ महत्वपूर्ण जो अलंकार है उसके ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे। यहाँ देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, भाषाध्यापकः अप्रयत्नं छात्राणां सिद्धे मूल्यांकनं सततं करोति इति कथं वक्तुं शक्यते। भाषाध्यापक अप्रयत्नम, बिना प्रयत्न के, छात्राणाम सिद्धे मूल्यांकनम, छात्रों की सिद्धि जो है, जो जितना बच्चा वह पढ़ पाया सीख पाया उसको कितना जानने के लिए ना, मूल्यांकनम सततम करोति थी, सतत मूल्यांकन जो है कथम वक्तुम शक्यते, किस तरीके से वह कह सकता है सतत मूल्यांकन के लिए ना। भाषा विषयक पत्रिका प्रायण दीर्घा दीर्घकाल अपेक्षणीयाश्च भवन्ति। भाषा विषयक पत्रिका प्राय दीर्घ दीर्घ काल का हो, मतलब समय समय पे बहुत लंबा हो और बहुत समय समय के बाद बहुत लंबे समय पे हो। समय सारिण्याम भाषा कक्षा विधि अत्यधिकम महत्वम कालम च प्राप्नोति। या बहवो मूल्यांकन उपयोग मूल्यांकनोपायाः मूल्यांकन उपायाः भाषा बोधनोपायश्च वर्तन्ते। बहुत सारे मूल्यांकन के उपाय और भाषा बोधन के उपाय बताए जाते हैं।
निरंतर व्यापक मूल्यांकन सूची पत्रिकायाम मूल्यांकन लेख प्रधान पात्रम वहति। प्रश्न संख्या पचपन, बताओ यहाँ सतत मूल्यांकन है, अर्थात वही सतत एवं व्यापक मूल्यांकन सीसीई वाला जो आप लोग कर रहे हो, तो यही ना है सतत मूल्यांकन कि निरंतर हो, यही सतत है, निरंतर मतलब सतत। व्यापक मूल्यांकन सूची पत्रिकायाम मूल्यांकन लेख प्रधान पात्रम वहति, यह डी वाला आंसर उसके शब्दों से केवल एक ही शब्द, एक ही लाइन इसमें मिल ही रहा है। और तीन, अच्छा इसमें हम देखने को मिलता है या तो बिल्कुल क्लियर आंसर आ जाता है, बिल्कुल क्लियर, तीन तो एकदम में उसका मतलब नहीं रहता है, या तो कभी कभी दो दो वाले में ज्यादातर ऑप्शन दिखाई देता है जिसमें कीवर्ड परेशान करते हैं। हम्म, यहां देखते हैं, बालकः शुनकेन दृष्टः इति कस्योदाहरणम, यह किसका उदाहरण है? शुनकेन दृष्टः, अब शुनकेन शुनक से दिखता है दृष्ट, दृष्ट, अब यह, अब यहाँ पे हमको लगता है दृष्ट है या दृष्ट होना चाहिए, क्या होना चाहिए? दृष्ट ही सही है ना, दष्ट, दष्ट ही सही है, तो त प्रत्यय लगा है, दष्ट बना है। प्रश्न संख्या छप्पन में क्या बनेगा? छप्पन का उत्तर क्या बनेगा? ये तृतीया, तृतीया लगा है यहाँ पर, सुनकेन दष्ट, बालकः दष्ट सुनके, सुनकेन दष्ट बालकः, हालांकि कर्तरी प्रयोग से लग रहा है, कर्मणि प्रयोग से, कर्म का प्रयोग यहाँ पे कर्म है, भाव का प्रयोग नित्यजनत, इसमें कस्योदाहरणम, इसको लिए क्या लगाओगे भाई? पूरी वाक्य पूरा तरीके से नहीं दिया गया है। बालकः सुनकेन दष्टः, सुनकेन दष्टः, पूरी बात दिमाग में इसकी नहीं आ रही, एग्जैक्ट माइंड पे नहीं आ रहा है, लेकिन ये, ये दोनों में होगा नहीं, या तो यह या तो यह इसी में होगा। देखने से लग रहा है कर्तरी, लेकिन कई बार जब हम देखते हैं कि यह देखने से लगता है उल्टा हो जाता है, कर्मणि, इसी दोनों से कोई होगा, लेकिन यह कुछ हमको एरर लग रहा है, पूरी बात समझ नहीं आ रही इसकी। ठीक है, इसको हम स्किप करेंगे, अभी समझेंगे। आप लोगों को पता है कि जब हमारे सामने क्वेश्चन आता है तो हम उसी में जो है अपने बुद्धि का प्रयोग करते हैं और उसी से समझ पाते हैं। जब पूरी बात अंतर में उतर जाती है तो सही एग्जैक्ट आंसर दे देते हैं, और जब पूरी बात दिमाग में नहीं आती तो जैसे पचता नहीं है ना, जैसे लगता है कि अभी पच नहीं रहा है, ठीक, <laughs> दोनों में से। अब देखो यहाँ पे अगर कर्तृवाच्य कर्मवाच्य वाला दिमाग लगाओ तो कर्तृवाच्य का कर्ता प्रथमा में हो जाता है, यहाँ बालक प्रथमा में दिखाई दे रहा है तो हो जाना चाहिए था एक में। और यहाँ पे अब ये सुनकेन, अब पूरी बात समझ में आया कि इसका क्या सही अर्थ बनेगा। ये सुनकेन का दिमाग में नहीं आ रहा है, सुनकेन दृष्ट है, यहाँ तृतीया लगी है, ये तो बात पक्का है, तृतीया में लगा के दे दिए हैं। अब इसके साथ में, इसके साथ में, और कर्मवाच्य में क्या हो जाता है, कर्म प्रधान हो जाता है ना, कर्म प्रधान हो जाता है और कर्ता यहाँ तृतीया में चली जाती है। तो इसके हिसाब से अब ए बने या बी, दोनों में से एक ही सही होगा, दो तो और कट हैं, इसको देखेंगे अभी समझेंगे। पहले चाहते क्या है इसमें, आधा अधूरा कभी कभी लिख देते हैं, समझ नहीं आता है पूरी बात किसमें करें हम क्या, दिमाग के भी नहीं चल रहा है मेरे। देखो इसीलिए हम कहते हैं कि तीस में तीस पाने वाले, पाने के लिए बच्चे का खुद का बुद्धि काम करना चाहिए। अब मेन टाइम पे अगर दिमाग पे नहीं चल रहा है तो हम नहीं कर पाएंगे उस चीज को। आगे देखते हैं, यह स...
यह सर्वेषु जनेषु प्रीतिमानसः कर रहे हैं, यह सभी सर्वेषु सर्वेषु जनेषु सभी जनों में प्रीतिमान है, वह कौन है जो सभी में कह सकते हैं कि जिसका मान सम्मान बनी रहे, सब सभी लोग जिससे प्रेम करें, जिसका जिसका प्रेम जो है सभी लोगों से, वो क्या मानवीय, मानव कुल प्रेमी, मानव देशी या सहानुभूति पर। प्रश्न संख्या सत्तावन में आप क्या करोगे? मानव के लिए, जनेषु मतलब मानव के लिए, तो मानवीय होना चाहिए, मानव कुल प्रेमी, मानव मानव कुल से प्रेम करता हो तब मानव कुल प्रेमी, लेकिन मानवीय अर्थात सभी लोग उसको मानते हो, सभी लोग उससे प्रेम करते हो, ये ऑप्शन इसका करेक्ट होना चाहिए, मानवीय। मानव द्वेष तो है नहीं, सहानुभूति नहीं, ये आप एक लगाओ, इसके लिए करेक्ट आंसर ए सही है, मानवीय। कंठ शुद्धि सुष्ठुच्चारणम लय वेग निरर्गलता चेत कस्यांशाः। कह रहे हैं कंठ शुद्धि के लिए शुद्ध उच्चारण, लय, वेग, निरर्गलता, ये सब कस्यांश है, किसके अंश हैं? लेखन कौशल के, पठन कौशल के, वाचन कौशल के या कोशोपयोग कौशल से, डिक्शनरी देखने के कौशल से, किससे है? इस प्रश्न का उत्तर आप सभी लोग बताएं। प्रश्न संख्या अट्ठावन। अब सोचो कंठ की शुद्धि मतलब बोलेगा तब तो होगा, लय वेग ये सब किसमें आता है? वाचन में आना चाहिए, लेखने में कहां से उसका प्रयोग करोगे? कंठ की जरूरत क्या पड़ेगी? पढ़ने में, पढ़ने पड़ेगा, लेकिन पठन तो आप मौन वाचन भी कर सकते हो। ये दोनों है। सबसे अच्छा ऑप्शन इसमें सी, क्या? वाचन कौशल का, क्या हो जाएगा? वाचन। सभी लोग लेसन को जरूर अच्छा लग रहा तो लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। ससमय आप लोग क्लास में उपस्थित हो जाया करें, हम्म, और पूरे क्लास को हमारे साथ में डिस्कशन बड़े अच्छे से होता है, सब करते रहो। लय वलाघात सस्वर से कस्य गुणा, फिर आ गया यहाँ पर लय वलाघात माने दबाव दे करके बोलना, हल्की में बोलना, उतार चढ़ाव जो चीज होता है वह। स्वर और स्वर यह किसके गुण है? अब बताओ ये सब किसमें गुण है? संगीत स्वरानाम, संभाषण भाषा, लिखित भाषा, शब्देतर भाषा। तो प्रश्न संख्या जब आप उनसठ करोगे तो शब्देतर और लिखित तो दोनों कट जाएंगे, इसमें तो लय वलाघात स्वर का बात नहीं आता, एक संभाषण में आता है, एक संगीत में आता है। तो लय वगैरह तो संगीत में आता है, संभाषण में तो आप सामान्य बोल सकते हो, बातचीत कर सकते हो। संगीत, इससे अच्छा राइट आंसर क्या बनेगा? ए, संगीत स्वरानाम, संगीत स्वरों में लय, वलाघात और स्वर इन सब का समावेश होता है, इन सबके, इन सब की आवश्यकता पड़ती है, अगर उसमें रहे तो सबसे अच्छा हो जाए। ठीक है, तो यह ऑप्शन हो गया करेक्ट। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, सिक्सटी नंबर का। छात्र स्वायत्तताम अनेन प्रोत्साहिता भवति। छात्र की स्वायत्तता अनेन मतलब निम्नलिखित से बताओ किससे प्रोत्साहित होती है। अब स्वायत्तता मतलब बच्चे की जानकारी, आपके आपकी स्वायत्तता क्या है? जो आपके पास धन संपत्ति है, मतलब आर्थिक नहीं, ज्ञान में जो चीज है। वैसे ही कक्षायाम, तो अब ज्ञान वृद्धि, आपके अंदर ज्ञान वृद्धि कैसे हो, कि वो कैसे प्रोत्साहित होगी, कैसे बढ़े, इसके लिए सोचिए ना, छात्र के ज्ञान की वृद्धि कैसे होगी, कैसे प्रोत्साहित होगी। तो कक्षायां सर्वे छात्राः पर्यायेण नायकाः क्रियन्ते इति विधानेन छात्रेषु अनुशासनस्य उपनिक्षेपणेन या स्व स्वयं स्वम मूल्यांकने सहाध्याय सहाध्याय या कलने च छात्राणां समावेशनेन या असकृत गृह अध्ययनेन नियोजनेन च। अब इस प्रश्न को देखोगे तो भाई असकृत जो है माने अस्वीकृत असकृत जो न कर के गृह अध्ययन में नियोजन, ये तो हटाओ यहाँ से। छात्रेषु अनुशासन उप ये हटाओ। कक्षायाम सर्वे छात्राणां पर्यायेण नायकाः क्रियन्ते इति विधान, माने सब सब सारे कार्य जो है नायक करें तभी मजा नहीं आएगा, सब बच्चा उसमें रहना चाहिए, तो ये भी हटाओ। स्वमूल्यांकन के सहायता के लिए और आकलन के लिए छात्रों का समावेशन, अर्थात बच्चा पढ़ता चले और अपने आप का मूल्यांकन भी करता चले, क्या सही कर रहे हैं क्या गलत कर रहे हैं वो समझते चले, करते चले। हाँ, यह सी वाला ज्यादा सही है, बिल्कुल सी इज करेक्ट, सी बिल्कुल करेक्ट हम यहाँ पर लेंगे। तो आप सभी लोग अभी हमारे साथ में इतने सारे क्वेश्चन को यहाँ पर पढ़े हैं, किए हैं, क्वेश्चन कैसे लगे जरूर बताइएगा और ससमय आप लोग उपस्थित हो जाया कीजिए। निश्चित तरीके से दो मिनट आगे पीछे मैं आ ही जाता हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा तीन चार मिनट, कभी कभी सेटिंग उसको करने में थोड़ा सा समय लग जाता है, अदरवाइज मैं आ ही जाता हूँ। रही बात कुछ और प्रश्नों की चर्चा के लिए, तो मैं और भी प्रश्नों की चर्चा कर सकता हूँ और आप लोग जैसा बताएं उस तरीके से क्लास को चलाया जाएगा। उसके लिए हमको स्लाइड देखनी पड़ेगी, स्लाइड अलग से लगाना पड़ेगा, तो स्लाइड देख लेते हैं, अगर मिल जाए तो लगा दें, अगर आप लोग कहें तो। आगे वाला स्लाइड देखें, कुछ काम का मिल जाए, कुछ अलग से पेपर बने हो तो वो भी अगर रेडी हो तो करवा देते हैं। एक तो मिल ही गया श्लोक वाला, सभी गद्यांश एक साथ कराएंगे ना, सभी गद्यांश जो है एक साथ कराएंगे। चलिए श्लोक करवा देते हैं, एक सेकेंड थोड़ा सा इसको चेंज करने दो, श्लोक करवा देते हैं, थोड़ा ज़्यादा समय नहीं लगे, बस बस इसको हमको पीडीएफ में कन्वर्ट कर लेने दो। कन्वर्जन में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, पहले बहुत समय लगता था, अब तो नहीं लगता इतना ज़्यादा, पहले दो दो मिनट लग जाते थे क्योंकि तब अलग सॉफ्टवेयर से करना पड़ता था, अब तो बहुत सही हो गया। यह श्लोक आप लोग श्लोक को थोड़ा पढ़िए, अच्छा रहता है, ज्ञान ज्ञानात्मक होता है, बढ़िया से पढ़ेंगे। स्टार्टिंग में जो दिए थे, मतलब जब क्लास स्टार्ट की थे तब वाला ना, वो वाली वो वाली हमको देखना पड़ेगा थोड़ा सा। पढ़त पढ़त हो जाएगा, करत करत अभ्यास ते और जड़मति होत सुजान, रसरियावत जात ते सिल पर पड़त निशान, सिल पर पड़त निशान। जो स्टार्टिंग करवाए थे उसको कल करवाएंगे, ठीक है, कल करवाएंगे, क्योंकि स्टैटिकल टाइप क्वेश्चन वो भी बहुत बेहतरीन आते हैं जो तथ्यात्मक होते हैं, वो वाली भी देखना पड़ेगा, नाम अलग से अलग से रखा रहता है ना सबका, तो देखना पड़ेगा स्लाइड। फिलहाल अभी समय हमारे सामने यह है, चलो इसको पढ़ते हैं हम लोग, ठीक।
अजरामरवत प्राज्ञो विद्यामार्थं च चिन्तयेत्, अगृहीत इव केशेषु मृत्युना धर्माचरेत। सर्वद्रव्येषु विद्यैव द्रव्यमाहुरन उत्तमम् आहार्यत्वादनर्घत्वादक्षयत्वाच्च सर्वदा। विद्या ददाति विनयं विनयादयाति पात्रतां पात्रत्वादधनमाप्नोति धनाद धर्मः ततः सुखम्। विद्या शस्त्रस्य शास्त्रस्य द्वये विद्ये प्रतिपत्तये आद्याहास्याय वृद्धत्वे द्वितीया द्रिते द्वितीया द्रियते सदा। अब क्या करोगे? अब यहां पर हम देखेंगे अजर, ये जो दिया गया है श्लोक, श्लोक को पढ़ करके कितने लोग पहले समझ पा रहे हैं हम ये देखें। हाँ, श्लोक को पहले पढ़ कर करके कितने लोग समझ पा रहे हैं, कितने लोगों को इसके क्षम्यता, कितने लोगों को इसके श्लोक को हमको बताना, श्लोक के अर्थ को बताने की आवश्यकता पड़ेगी, कितने लोग ये चाहते हैं कि हम इसके श्लोक को अर्थ को बता दें, कितने लोग समझ गए। नीचे वाला श्लोक तो बहुत सरल है क्योंकि उससे संबंधित मैं उससे संदर्भित मैं कई बार मैं बताया हूं। अब ऊपर वाले श्लोक का अर्थ मैं कितने लोगों को बता दूं कि वो जल्दी से समझ जाएं। ठीक, जल्दी समझ जाए मतलब क्या है, अगर उसके अर्थ को ही हम बताएं तो समझ लें वो लोग क्या है। हुँ? ये भी हितोपदेश से ही है ना। प्राज्ञ अजरवत अमरवत च विद्याम अर्थम च चिंतयेत तथा च मृत्युना केशेषु गृहीतः इव धर्मम आचरेत। अर्थात सूझबूझ वाला मनुष्य विद्या एवं धन अर्जित करने का विचार ऐसे करता है जैसे कि वह बुढ़ापे और मृत्यु से मुक्त हो, किंतु साथ में धर्माचरण भी ऐसे करें जैसे कि काल उसके बाल पकड़कर बैठा हो और कभी भी उसे इहलोक से उठा सकता हो। इसका क्या मतलब है? मतलब यह है कि मृत्यु अवश्यंभावी है और कभी भी आ सकती है। इस तथ्य को ध्यान में रखते हुए धर्म कर्म में संलग्न रहें, फिर भी काल के भय से पुरुषार्थ करना ना छोड़ें। और जब तक जीवन है वह विद्या तथा धन के लिए प्रयत्नशील रहें। अगली लाइन में क्या है कि सर्वद्रव्येषु विद्यैव द्रव्यमाहुरनुत्तमम् आहार्यत्वादनर्घत्वादक्षयत्वाच्च सर्वदा। इसमें क्या कर रहे हैं? विद्वत जना सर्वदा आहारत्वात् अनर्घत्वात् अक्षयत्वात् च सर्वेषु द्रव्येषु विद्या एव अनुत्तमं द्रव्यम।
अस्ति इति आहुः। अर्थात विद्वान लोग कभी न चुराए जाने वाले अनमोल होने तथा कभी क्षय न होने के कारण से सभी द्रव्यों अर्थात सुख संपदा संतुष्टि के आधारों में से विद्या को ही सर्वोत्तम होने की बात करते हैं। वो सभी लोग यही जानते हैं कि विद्या ही क्या है, सबसे अच्छा धन है, इसको कभी कोई चुरा नहीं सकता, कभी कोई इसका कहीं भी इसका क्षरण नहीं, क्षरण नहीं हो सकता और सारे सुख को देने वाली होती है। वस्तुतः विद्या ही तो है जो बहुत कुछ, विद्या से ही बहुत कुछ संभव है। यह बात बुद्धिमान लोग सदा से ही कहते आए हैं, हम लोग समझे ना समझे। विद्याहीन मनुष्य कई मानों में निरर्थक जीवित जीवन जीता रहता है। यह बात मानी जाती है कि विद्या से हीन अगर कोई व्यक्ति है तो मृत्यु लोक में क्या होता है, इधर उधर केवल विचरण करता है बिना मतलब के केवल होता है। आप लोग पढ़े होंगे। आगे वाली जो श्लोक है, आगे वाली श्लोक यह कहती है कि विद्या ददात विनयम विनयाद याति पात्रताम पात्रत्वाद धनम आपनोति धनाद धर्म ततः सुखम। विद्या विनय को देती है, विनय से पात्रता आती है, पात्रता से धन धनोपार्जन हो जाता है और धन से ही धन जहां तहां सुख है। विद्या शस्त्रस्य शास्त्रस्य द्वयो विद्यो प्रतिपद्यते आद्या हास्याय वृद्धत्वे द्वितीया द्वितीय सदा। विद्या शस्त्र का शास्त्र का सभी जगह दोनों जगह विद्यमान है, सभी जगह उसका प्रतिपादन है, सभी जगह दोनों काम में आती है। लड़ने में काम मतलब शस्त्र शास्त्र दोनों में, शास्त्र शास्त्र में भी ज्ञान के लिए भी काम कर जाता है, विद्या से से आप लड़ भी सकते हो, विद्या से भी। आद्या हास्याय वृद्धत्वे द्वितीया द्वितीय सदा, इसका क्या मतलब निकल गया? एक सेकेंड एक सेकेंड थोड़ा देख लें आप लोगों का, हम नहीं समझ पाते सर, समझ जाओगे धीरे धीरे समझोगे, धीरे धीरे समझोगे, ऐसा थोड़ी ना है, धीरे धीरे समझोगे। ऐसे सोचो कि रातों रात या दिनों दिन समझ जाओ तो नहीं समझ पाओगे, धीरे धीरे समझ जाओगे नहीं, करते करते। इसीलिए मैं श्लोक को जरूर पढ़ता हूँ ताकि श्लोक पढ़ते पढ़ते आप लोगों का संस्कृत थोड़ा सा जिहवा टूटेगी, पढ़ोगे दो चार बार पढ़ोगे आ जाएगा। और जितना भी श्लोक एक अच्छा छह सात आठ नौ दस दस तक दिया है, खासतौर पे छह से लेकर के दस तक किताबों में दिया है एनसीईआरटी वगैरह, उसी से मिला जुला करके श्लोक आता ही है। बुद्धिमान सततम किम चिंतित, बुद्धिमान सतत किसके लिए चिंता करते हैं? वित्तम विद्याम च धर्मम धनम च मृत्यु में केशांश धनम मृत्युम च, किसके लिए, किसके लिए बताओ, किसके लिए? प्रश्न संख्या एक, प्रश्न संख्या एक इसमें क्या हो जाएगा? वित्तम विद्याम च, वित्त और विद्या। बुद्धिमान लोग ओ धन धर्म मृत्यु, <laughs> धर्म आज के समय में लोग धर्म के लिए लड़ रहे हैं। हमको हंसी आ गई इस बात से कि आज के समय में लोग धर्म के लिए लड़ रहे हैं। धर्म के बुद्धिमान लोग धर्म के लिए नहीं लड़ते हैं, किसके लिए लड़ रहे हैं? वित्त और विद्या, विद्या धनम मृत्युम च नहीं, ये सब छोड़ो हटाओ। आगे देखते हैं। विद्या उत्कृष्टत्वे कति वैशिष्ट्यानि अत्र प्रकीर्तितानि। यहाँ पर विद्या की जो उत्कृष्टता है किससे विशिष्ट है, यह चीज यहाँ बताया गया। द्वे चत्वारि त्रीणि या एकम, किससे? तो प्रश्न संख्या इसमें बताओ कैसे, कहाँ बताओ। थोड़ा खोजो, समझ बुद्धि लगाओ, क्योंकि सीधे सीधे लाइन में नहीं मिला है, सीधे सीधे लाइन में यह नहीं लिखा होगा। विद्या ददाति विनयम विनयाद याति पात्रतां पात्रत्वाद धनमाप्नोति धनाद धर्म ततः सुखम। तो यहाँ तीन ठो बताया गया, तीन विशेषता, तीन विशेषता बताई गई है, ठीक। तीनों तीनों कौन कौन है आप अब सुन गए होंगे, जान गए होंगे। सुख प्राप्ति है क्रमशः कह क्रमः अत्र निर्दिष्ट। यहाँ क्रम बताओ क्या है। विद्या विनय पात्रता धन धर्म सुखेति क्रमः। आप इसमें क्रम में देखो क्या है, यही श्लोक आप पढ़ोगे तो क्रम अपने आप क्लियर हो जाएगा। विद्या ददाति विनयम विनयादयाति पात्रतां पात्रात्वाद धनम आपनोति। और धन के बाद धर्म में चल रहे हैं। धन हो जाए तो उससे सब कुछ हो जाए, धर्म सब कुछ हो जाए, ये करेक्ट। मनुष्येण किम चिंतयित्वा, मनुष्येण किम, मनुष्येण किम चिंतयित्वा धर्म आचरणीयः। बताओ इसमें कौन सा सही बनेगा? धर्म का आचरण करना चाहिए किसका चिंतन करके, मनुष्य से किस चिंतन? प्रश्न संख्या चार। मम श्वः मृत्युः भविष्यति, मृत्युः केशेषु वर्तते, वृद्धावस्था मृत्यु भविता, ये बात तो लेकिन यहाँ पे यहाँ लिखा नहीं गया। अनिवार्य मृत्यु कदापि कस्मिन्नपि क्षणे संभवति। मृत्यु तो अनिवार्य है, पक्का है कि होगा या किसी भी क्षण आ सकता है। ये मैं बताया हूँ, अभी अभी मैं इसका बारे में डिस्कस किया था, अभी भी मैं डिस्कस किया हूँ। अरे ध्यान से सुनिए, मैं अभी भी डिस्कस किया हूँ इसके बारे में। कहाँ डिस्कस किए हैं?
कि ये तो पक्का है कि मृत्यु फिक्स है, मृत्यु अवश्यंभावी है, हाँ, सब कुछ पक्का है, यहाँ पे मृत्यु होना ही है और कभी भी आ सकती है। इस तथ्य को ध्यान में रखते हुए धर्म कर्म में संलग्न रहें। मतलब अजर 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 आमरवत प्राज्ञो विद्यामार्थम च चिंतयेत गृहीतम इव केशेषु मृत्युना धर्मयाचरेत, मृत्युना धर्मामाचरेत। पहले इस श्लोक में ऐसी बात कही गई है। नेक्स्ट में चलिए देखते हैं क्या है। एतेषु वाक्येषु कर्मवाच्यस्य प्रयोगः कस्मिन् अस्ति। कर्मवाच्य का प्रयोग कहाँ पे है? विद्या ददाति विनयं द्वितीया द्वितीय सदा पात्रत्वात् धनं प्राप्नोति प्राज्ञ विद्याम अर्थम च चिंतयेत। अब बताओ इसमें कहाँ पे है? प्रश्न संख्या कौन सा पड़ेगा? ये छह, छह पड़ेगा ना, छह में बताओ क्या होगा। यते यते वाला कहाँ है? यते यहाँ एत है, ऐसे नहीं हुआ, चिंतयते ना, यते आद्रियते, या कर्मवाच में यते यते वाला चलता है, आद्रियते सदा, यते वाला ही है, द्वितीया आद्रियते य सदा, यते वाला पढ़े होंगे कर्मवाच जो हमारे साथ पढ़े होंगे, क्रिया उसमें यते यते वाले चलती है, आत्मनेपदी प्रश्नपदी जो आप पढ़ते थे, आत्मनेपदी वाला देखो ध्यान से, लभ्यते लभ्यन्ते। आद्याहास्याय वृद्धत्वे इत्यत्र आद्या इति पदस्य को अभिप्रायः, इसका क्या अभिप्राय है? प्रश्न संख्या छह में बताओ कि यहाँ पर जो आद्या, आद्याहास्याय वृद्धत्वे द्वितीयाद्रियते सदा, यहाँ पे क्या है? आद्याहास्याय, बोलो श्री राम जय राम जय जय राम, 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 बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। विद्या शस्त्रस्य शास्त्रस्य द्वे विधे प्रतिपादित, द्वे विधे प्रतिपद्यते, आद्याहास्याय वृद्धत्वे द्वितीयाद्रियते सदा। शस्त्र विद्या एवं शास्त्र विद्या यानी ज्ञानार्जन, विद्या और कह सकते हैं दोनों का ज्ञानार्जन, दोनों को समझना, दोनों ही मनुष्य को सम्मान दिलवाती है। किंतु वृद्धावस्था प्राप्त होने पर, किंतु कहा वृद्धावस्था, वृद्धत्वे वृद्धावस्था प्राप्त होने पर इनमें से प्रथम यानी शास्त्र विद्या, आद्या हास्या, प्रथम मतलब क्या करें, प्रथम माने यानी शास्त्र विद्या, प्रथम यही आद्या मतलब आदि वाला मतलब प्रथम, प्रथम मतलब शास्त्र विद्या, उसे उपहास का पात्र बना, शास्त्र की शस्त्र विद्या, शास्त्र विद्या उसे उपहास का पात्र बना देती है जब उस विद्या का प्रदर्शन करने की उसकी शारीरिक क्षमता समाप्त हो जाती है, लेकिन शास्त्र ज्ञान यहाँ पे होना चाहिए शास्त्र शस्त्र आद्या हास्याय वृद्धत्वे द्वितीया द्रियते सदा। एक होता है शस्त्र विद्या, एक होता है शास्त्र विद्या। शस्त्र विद्या नौ जब आप बहुत शुरुआती दौर में रहते हैं, शुरुआती मतलब जब युवावस्था होते हैं तब तो शस्त्र विद्या आपको सम्मान दिलाती है, लेकिन जब आप वृद्धावस्था में आते हैं तब शास्त्र विद्या सम्मान दिलवाएगी। अर्थात आदि में हंसवाती कौन है? शस्त्र विद्या। बी वाला करेक्ट होना चाहिए। अच्छा, यहाँ पे जो दो आप दो बातें कही गई है विद्या के बारे में, यहाँ जो तीन हम वहां से बता रहे थे कि तीन गिन करके विद्या या उत्कृष्ट कति वैशिष्ट्यानि अत्र प्रकृतिनान, यहाँ पर दो भी तो आंसर मैच कर रहा था भाई, तीन तो यहाँ से जोड़ दिया, उसमें भी कोई बहुत ज्यादा है नहीं। विद्या धर्मम च चिंतयेत प्राज्ञो विद्या धर्मम च चिंतयेत, यहाँ दो ऑप्शन ज्यादा करेक्ट लग रहा है ना, थोड़ा अब इसको भी देखने वाली बात आ गई कि दो ही हो सके। सूझबूझ वाला मनुष्य विद्या एवं धन अर्जित करने का विचार करे जैसे कि वह बुढ़ापे में मृत्यु से मुक्त हो। तो यहाँ दो है, वहां भी दो है। अगर हम बात करें सर्वद्रव्येषु विद्या व द्रव्याह तो उत्तमम, अर्थात विद्वान के मतलब विद्या के बारे में बात की गई है, यहाँ पे दो ही तो है। सुख संपदा संतुष्टि, ऐसा भी के आधार हो जाते हैं क्या? सभी द्रव्यों यानी सुख संपदा संतुष्टि के आधारों में से, तो ये दो आधार, तीन आधार यहाँ पे बताए गए हैं। और यहाँ पे क्या कह रहे हैं ये तीन आधार में, सर्वद्रव्येषु विद्या व द्रव्यमाह तो उत्तमम आहार। अब इसके आधार पे करेंगे तब तो तीन मिल रहा है, और इसके आधार पर हालांकि क्वेश्चन शुरुआती में है, तीन वाला ही सही होगा, क्वेश्चन शुरुआती में है ना। और यहाँ पे दे देता तो कहता कि इससे क्या क्या और होते, यहाँ तक कति वैशिष्टानि त्रीणि करो, क्योंकि यह देखो ना उसी के साथ में इसका विभक्ति मैच कर जाता है। अच्छा, यहाँ पे जब आ रहा है तो यहाँ पे हम क्या बात कर रहे हैं, विद्या शस्त्र से शास्त्र विद्या प्रतिपा, यहाँ पूछते कि कितने प्रतिपादन ना, कितने और हैं, इसको हम कह सकते हैं ओ कितने तरीके से, मतलब यह प्राप्त जो विद्या का है वो कितने से प्राप्त कर सकते हैं या उसका कितना असर पड़ता है कितने कितने क्षेत्रों में। तो दो है, मतलब विद्या का प्रतिपादन दो तरीके से, एक तो शस्त्र विद्या, एक शास्त्र विद्या। शस्त्र विद्या और शास्त्र विद्या दोनों से सम्मान मिलता है, लेकिन शस्त्र विद्या जो है वो आपका युवावस्था में तो बहुत काम करती है, वृद्धावस्था में जाने पर क्या करने लगती है, वो साथ छोड़ देती है। तो उस समय जो शास्त्र विद्या है वही उसी से आप पूजे जाएंगे। तो इस आधार पे आप इस प्रश्न का उत्तर लो, वहां तीन ही करो, ठीक है। उस वहां पे सही था, यहाँ भी सही है। यह यहाँ पे क्वेश्चन होता तो इस आधार पे देते कि कितने प्रतिपादन है, अर्थात यह कितने तरीके से प्राप्त की जा सकती है, ऐसा करते थे, प्रतिपद्यते, ठीक, कति विधान प्रतिपद्यते। तो यहाँ पे बता दो तब दो तरीका, एक शस्त्र विद्या, एक शास्त्र विद्या। वहां पे तीन है, वहां पे तीन कौन कौन से हैं जो वो काउंट कर रहे हैं, वो तीन वो यही काउंट कर रहे हैं जो मैं अभी आ, आ, बीच में बताया हूँ, उसका अगर आप हिंदी में देखें तो सुख, संपदा और संतुष्टि, यही तीन आधार हैं। ठीक है, उन सभी तीनों के लिए सुख संपदा सुख संपदा संपत्ति सॉरी संतुष्टि, इन सब के लिए विद्या ही मूल आधार है। देखो, इन सब का डिस्कशन होता है, बड़ा लंबा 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 चौड़ा डिस्कशन चलता है, तब जाकर करके बड़े अच्छे से पूरा बात निकल के आता है। फिलहाल आज बस इतना ही हम लोग करेंगे, आगे ये भी खत्म हो गया तो फिर आगे अब देखो ये भी खत्म हो गया ना, फिर आगे पूरा पूरा एक पैसेज है, पूरा लंबा चौड़ा पैसेज है, बहुत समय लगा पढ़ाने में भी, द हिंदू से लिया गया है। उसके बाद तब फिर हम उसके बाद तब फिर हम लोग चल पाएंगे आगे क्वेश्चन की ओर, ठीक, तब फिर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। और इस क्वेश्चन के साथ जहाँ भी पैसेज वाला भी है, गद्यांश वाला, उसके साथ अभी यह क्वेश्चन नहीं लगाया गया है, क्योंकि इतने जगह में चूंकि वो सेट नहीं हो रहा था इसलिए लगाया नहीं गया है। अब इसको हमको सेट करना पड़ेगा, बनाना पड़ेगा, ताकि इसी से संबंधित पैसेज वहाँ पे रहे और सारी लाइनें, क्योंकि देखो दो पैरा दो पेज का पैसेज है इतना बड़ा बड़ा, तीन पेज में इतना, अब वो चूंकि एक पेज पे आ नहीं रहा था इसलिए उसको लग रहा है कि अलग ही रख दिया गया है। अब हम कुछ योजना बनाएंगे जो इस संबंध इस लाइन से संबंधित रहेगा पैसेज, उसको वहाँ रखेंगे और सबको काट के हटा देंगे। फिर तो हम इस पर सॉल्व करेंगे, फिर आगे की ओर चलेंगे। अभी नेक्स्ट डे में करेंगे किसी दिन। तभी के लिए बस इतना ही। क्लास कैसा लगा आप लोग जरूर बताइएगा। नहीं अब बस बहुत देर से पढ़ा रहे थे, बोलते बोलते एक बार रेस्ट चाहिए होता है, करीब एक घंटे बीतने को होता है तो एक बार रेस्ट चाहिए होता है। तो चलिए अभी के लिए बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching, जय हिंद। शेयर और लाइक जरूर करिए, कम नहीं लाइक करते तो शेयर।